Hello friends, स्वागत है आप सभी का ravi sir uk वाले में। तो आज की वीडियो उत्तराखंड एसएससी 10+2 और ग्रेजुएट लेवल के लिए, जिसमें हम बात करेंगे 1000 प्लस previous year question, जो कि है आपके समूह ग कनिष्ठ सहायक जैसे सभी एग्जाम, vdo vpdo सभी जो भी आपके एग्जाम होने वाले हैं उन सभी के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। और ये क्वेश्चन की जो सीरीज हमारी चल रही है 1000 प्लस की, जो आज हमारे यहाँ पर फोर्टीनथ क्लास है। इससे पहले हमने यहाँ पर तेरह क्लास में यहाँ पर लगभग 500 के आसपास क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप उनको देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो पीडीएफ भी आप टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके वहाँ से ले सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर फेसबुक पेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, दोनों का लिंक मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके अलावा यहाँ पर मैंने एक इससे पहले एक और क्लास ली है, जिसमें मैंने मैराथन क्लास ली है इंडिया के इतिहास की, जिसमें हमने दिल्ली के सल्तनत और मुस्लिम का आक्रमण को कवर किया है। तो अगर आपने वो अभी तक नहीं देखे तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, वहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। मैराथन क्लास है, पूरी टॉपिक को वहाँ पर डिस्कस किया गया है अच्छे तरीके से, और जो भी क्वेश्चन आपके बनते हैं उन सभी को वहाँ पर डिस्कस किया गया है। तो चलिए आज के एग्ज़ाम आज के हम यहाँ पर शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा है, लीला ढूंगी स्थल कहाँ है? तो यहाँ पर लीला ढूंगी बताना आपको कहाँ पर है। तो ये बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री कहाँ पर स्थित है ये लीला ढूंगी? तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बद्रीनाथ के पास ये स्थित है। अब जो बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री हैं, ये उत्तराखंड के चार धाम हैं। इनमें से जो गंगोत्री और यमुनोत्री है ये तो उत्तरकाशी ज़िले में पड़ता है, और केदारनाथ यहाँ पर रुद्रप्रयाग ज़िले में पड़ता है, और बद्रीनाथ जो है वहाँ पर चमोली ज़िले में है ये स्थित। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको आपके सामने है, राज्य की प्रथम ई प्रिजनर कारागार कहाँ पर बनी है? तो ये ऑप्शन आपके पास है मियाँवाला, डोईवाला, सुद्धोवाला या फिर रायवाला। तो चारों के चारों ऑप्शन आपके देहरादून से संबंधित हैं, और जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सुद्धोवाला, देहरादून में ये ई प्रिजनर कारागार जो है उत्तराखंड की बनाई गई है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है? सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट या फिर इन दोनों को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका चंडी प्रसाद भट्ट। चंडी प्रसाद भट्ट को यहाँ पर रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट दोनों ही यहाँ पर चिपको आंदोलन से संबंधित है, वनों के संरक्षण से यहाँ पर ये लोग संबंधित है। अगला यहाँ पर चौथा क्वेश्चन आपके सामने है, गढ़वाल गढ़वाल राइफल का युद्ध घोष क्या है? तो युद्ध घोष बताना आपको गढ़वाल राइफल का, और ऑप्शन आपके पास है जय माँ काली, राम राम, जय हिंद या फिर जय बद्री विशाल। तो राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी जय बद्री विशाल, यहाँ पर गढ़वाल राइफल का युद्ध घोष है। अगला क्वेश्चन पांचवा है, खैरासैंण का सूरज पुस्तक किस पर लिखी गई है? आपको बताना है खैरासैंण का जो पुस्तक है, खैरासैंण का सूरज पुस्तक, वो किस व्यक्ति पर लिखी गई है? तो नरेंद्र मोदी, विजय बहुगुणा, हरीश रावत या फिर त्रिवेंद्र सिंह रावत। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा त्रिवेंद्र सिंह रावत, जो कि हमारे पूर्व मुख्यमंत्री थे और जो वर्तमान में अभी मुख्यमंत्री है उनका नाम आपको पता होगा तीरथ सिंह रावत है। अगला क्वेश्चन छठा क्वेश्चन है आपके सामने, उत्तराखंड की प्रमुख फसल है, आपको बतानी है उत्तराखंड की प्रमुख फसल है कौन कौन सी है। और यहाँ पर आपको ऑप्शन है गेहूं और धान, सेकेंड ऑप्शन है धान और उड़द, गेहूं और गन्ना, या फिर धान या फिर मक्का। तो जो राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए हो जाएगा छठे का, गेहूं और धान जो है यहाँ का प्रमुख फसल माना जाता है। अगला क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन है, देहरादून में कर्णपुर शहर किसने बसाया था? तो कर्णावती, विद्यावती, कनकपाल या फिर कमलेंदुमती शाह, ये चारों के चारों आपके पास ऑप्शन है, इनमें से आपको राइट आंसर बताना है कि जो कर्णपुर शहर है वो किसने बसाया था। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए कर्णावती। तो कर्णावती जो कि पवार वंश की एक शासिका थी और पृथ्वीपति की संरक्षिका थी ये, तो इसी ने यहाँ पर कर्णपुर शहर बसाया था, ठीक है। और इसको नागकटी रानी के रूप में भी जाना जाता है कर्णावती को। ऑप्शन अगला क्वेश्चन है आपके पास एट्थ क्वेश्चन, कौन सी नगर पालिका को नगर निगम बनाया गया है? तो नगर निगम किसको बनाया गया है यहाँ पर आपको बताना है, कोटद्वार, देहरादून, ऋषिकेश या फिर ए और बी दोनों को। तो यहाँ पर कोटद्वार और ऋषिकेश दोनों को यहाँ पर नगर निगम बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, 2018 में कुल ग्राम पंचायत कितनी थी ये आपको बताना है। तो इसके अनुसार जो 2018 के अनुसार जो यहाँ पर ग्राम पंचायतें थी, तो नौवे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सतहत्तर साठ, यानी कि सात हज़ार सात सौ साठ यहाँ पर नगर ग्राम पंचायत थी। अगला क्वेश्चन है, राज्य में चाय परियोजना चलाई जा रही है, तो चाय परियोजना का किसके द्वारा चलाई जा रही है उत्तराखंड में? तो कुमाऊं मंडल विकास निगम द्वारा और गढ़वाल मंडल विकास निगम द्वारा, दोनों के द्वारा यहाँ पर ये चाय की जो परियोजना है वो चलाई जा रही है। इसलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों, यानी कि ए और बी दोनों हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इलेवेंथ क्वेश्चन आपके सामने, राज्य में किस शहर में 2018 में योग महोत्सव मनाया गया था? तो योग महोत्सव आपको बताना है किस राज्य में, किस शहर में मनाया गया था 2018 का। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर ग्यारहवें का ऑप्शन डी, तो ऋषिकेश इसका सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन करंट अफेयर से संबंधित है संबंधित है 2018 का है और इसमें आपको ये बताना है कि जो पाँच रुपये का डाक टिकट है वो किसके नाम पर जारी किया गया है। तो पाँच रुपये का डाक टिकट यहाँ पर आपको जो राइट आंसर हो जाएगा उसका, तो ये हो जाएगा बारहवें का ऑप्शन डी, हेमंती नंदन बहुगुणा, जिनको यहाँ जिनके नाम पर यहाँ पर पाँच रुपये का डाक टिकट जारी किया गया था 2018 में। फिर से यहाँ पर 2018 के करंट अफेयर से क्वेश्चन है, राज्य में किसे 2018 का राष्ट्रीय संस्कृत पुरस्कार मिला है? तो 2018 का संस्कृत पुरस्कार बताना है। रमेश पोखरियाल निशंक, अरुण जखमोला, तीरथ सिंह रावत या फिर पंकज सेमवाल। तो थर्टीन्थ का आंसर हो जाएगा ए, रमेश पोखरियाल निशंक। तो रमेश पोखरियाल निशंक वर्तमान में क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है इसका। तो इस चीज़ को मैं आपको कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताऊंगा। यहाँ पर आप आपके पास अगला क्वेश्चन है फोर्टीन्थ क्वेश्चन, और ये भी करंट अफेयर से संबंधित है। 2018 में चौथा योग दिवस किस शहर में मनाया गया था? तो योग दिवस की अभी हमने बात की, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऋषिकेश में। पंद्रह वाला क्वेश्चन आपके पास है, राज्यसभा सांसद जिनका नाम है अरुण बलूनी, उन्होंने कौन सा गांव गोद लिया है? तो हर एक सांसद को गांव गोद लेना था, जिनमें से हर एक संसद क्या सांसद क्या करेगा, एक एक गांव को गोद लेगा और वहां का फिर विकास करेगा। तो यहाँ पर अनिल बलूनी जो कि राज्यसभा सांसद है उत्तराखंड से, इन्होंने कौन सा गांव यहाँ पर गोद लिया था? ऑप्शन है आपके पास बौर गांव, माड़ा गांव, भिलोली गांव या फिर कंसुआ गांव। तो बौर गांव इसका राइट आंसर होगा, जो कि अनिल बलूनी ने यहाँ पर गोद लिया था। तो बौ से बौर, बौर यहाँ पर आप रख सकते हैं, बौ से बलूनी, बौ से बौर, ठीक है। जो यहाँ पर ये माड़ा गांव दिख रहा है, ये माड़ा गांव चमोली जिले का में एक ऐसा गांव है जो कि उत्तराखंड का अंतिम गांव माना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सोलह क्वेश्चन, हरिपुरा जलाशय स्थित है। तो हरिपुरा जलाशय कहाँ पर स्थित है? तो गुलरभोज बाजपुर में, किच्छा सितारगंज, काशीपुर रामनगर या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो गुलरभोज के पास में यहाँ पर हरिपुरा जलाशय स्थित है, जो कि बाजपुर उधम सिंह नगर जिले में आता है। 2018 का फिर से करंट अफेयर का क्वेश्चन है, 2018 में पलायन आयोग के अनुसार कितने गांव खाली हो चुके हैं? तो 2018 के अनुसार यहाँ पर बताना है कि उत्तराखंड से कितने गांव यहाँ पर पलायन कर चुके हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ अड़सठ गाँव, ठीक है। फिर से 2018 का यहाँ पर करंट अफेयर के क्वेश्चन है। आज जो आज की जो वीडियो है वो 2018 के करंट अफेयर यहाँ से आपको ज़्यादा देखने को मिले हैं। तो अठारहवें क्वेश्चन में आपके पास राज्य पलायन आयोग के अध्यक्ष बताना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अठारहवें का वो हो जाएगा option D, doctor S S Negi.
अगला क्वेश्चन, कौशिकी देवी मंदिर किस जनपद में स्थित है? अल्मोड़ा, नैनीताल, बागेश्वर या फिर पिथौरागढ़। ऑप्शन है आपके पास ऑप्शन ए, तो राइट आंसर हो जाएगा अल्मोड़ा में यहाँ पर कौशिकी देवी का मंदिर स्थित है। बीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, पंचेश्वर बांध परियोजना संयुक्त जल परियोजना है। तो पंचेश्वर बांध यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कहाँ पर बनाया जा रहा है। तो भारत और नेपाल की यहाँ पर सीमा पर जो नदी है काली नदी, वहाँ पर ये पंचेश्वर बांध बनाया जा रहा है और ये दोनों की संयुक्त परियोजना है और ऐसा माना जा रहा है कि ये विश्व की सबसे बड़ी परियोजना है, ठीक है, जो कि जल विद्युत परियोजना मानी गई है। अगला क्वेश्चन इक्कीसवां क्वेश्चन, जिला ब्रिटिश गढ़वाल का निर्माण कब किया गया था? तो ब्रिटिश गढ़वाल का निर्माण यहाँ पर आपको बताना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1839 ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था ब्रिटिश गढ़वाल का। फिर से 2018 का यहाँ पर करंट अफेयर का क्वेश्चन आपके पास है। तो इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर करंट अफेयर के आपको देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि अभी व्यक्तिगत सहायक का क्वेश्चन पेपर हुआ था, तो व्यक्तिगत सहायक में भी आपको यहाँ पर करंट अफेयर पर ज़्यादा फोकस किया गया है। उत्तराखंड की करंट अफेयर हो गया, इंडिया की करंट अफेयर हो गया, तो यहाँ से भी सात आठ क्वेश्चन देखने को मिले थे। तो इसलिए आपको करंट अफेयर देख के ही जाना है हर एक एग्जाम में। उत्तराखंड की करंट अफेयर की अगर आप बात करें तो एक दो साल पुरानी करंट अफेयर भी आप यहाँ पर देख के जाइएगा। ऐसा नहीं है कि छः महीने की करंट अफेयर ही आपको सिर्फ रटनी है। तो एक साल दो साल पुरानी करंट अफेयर और जो योजनाएं हैं 2000 से लेकर अभी तक की, जो कि वर्तमान में भी चली आ रही हैं, तो वो सभी योजनाओं को आप करंट अफेयर के तौर पर अगर आप देखेंगे तो आपके आंसर यहाँ पर सही होंगे। अगला क्वेश्चन बाईसवां क्वेश्चन है, उत्तरा प्रथम उत्तराखंड फिल्म अवार्ड 2018 कहाँ आयोजित किया गया था? तो फिल्म अवार्ड की जब भी बात होती है तो ये यहाँ पर मुंबई में आयोजित होता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 23 है, चंद्रशेखर लोहानी किस क्षेत्र से संबंधित है? चंद्रशेखर लोहानी का संबंध बताना है आपने, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा साइंस से, यानी कि विज्ञान से। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने है, सीमांत लोगों का प्रमुख व्यवसाय है। सीमांत लोगों का प्रमुख व्यवसाय क्या है आपको बताना है, कृषि, पशुपालन, व्यापार या फिर उद्योग। तो कृषि इनका राइट आंसर हो जाएगा, कृषि जो सीमांत लोग हैं उनका प्रमुख व्यवसाय माना जाता है। अगला क्वेश्चन, औताली क्या है? औताली यहाँ पर कर है, घर है, क्षेत्र है या फिर पर्व है। तो औताली जो है वो कर के रूप में यहाँ पर जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, किसानों को पेंशन देने वाला पहला राज्य है। तो किसानों को पेंशन देने वाला पहला राज्य आपको बताना है कि कौन सा है। तो पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड या फिर दिल्ली। तो उत्तराखंड राज्य जो है जो कि किसानों को पेंशन देने वाला पहला राज्य है और इसकी शुरुआत यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी उत्तराखंड में। उत्तराखंड किसान प्रोत्साहन पेंशन योजना के रूप में 2015 अगस्त इसकी जो प्रारंभ हुआ था, 15 अगस्त 2015 में इस योजना को लागू किया गया था, किसान प्रोत्साहन पेंशन योजना, ठीक है। इसके तहत आठ सौ रुपये की यहाँ पर धनराशि दी जाती है।
अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन्थ है, राज्य में पौध रोपण नीति कब से लागू की गई है? पौध रोपण नीति के बारे में बताना है कब से ये लागू की गई थी उत्तराखंड में। ऑप्शन ए है ए 2006 से। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट्थ है, सर्वे ऑफ इंडिया स्थित है। सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ पर स्थित है? नैनीताल, देहरादून, पन्नगर या फिर अल्मोड़ा। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर देहरादून। देहरादून में यहाँ पर सर्वे ऑफ इंडिया स्थित है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन्थ, राधाखंड शैली से संबंधित व्यक्ति कौन है? तो राधाखंडी शैली से संबंधित व्यक्ति आपको बताना है ट्वेंटी नाइन्थ। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर शिव चरण। अगला क्वेश्चन थर्टी वाला क्वेश्चन है आपके पास और इस क्वेश्चन को आपको होमवर्क से करना है। क्वेश्चन मैं पढ़ के बता देता हूँ। भारतीय पशु अनुसंधान स्थित है, जिसको हम इंग्लिश में आई वी आर आई बोलते हैं। तो आई वी आर आई कहाँ पर है उत्तराखंड में, ये आपको बताना है। और तो आज की वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके, कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके। तो thank you so much. Video को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो थैंक यू सो मच.